चेतन भगत Khan Sir से पूछते हैं कि आपने बहुत गरीबी देखी है, और Khan Sir कहते हैं कि हमने गरीबी उतनी नजदीकी से देखी है जितनी कोई अपनी पत्नी को देखा नहीं होगा। और दर्शक दीर्घा में बैठे सारे लोग एकदम से ताली बजाने लगते हैं। और एक निजी चैनल के एक कार्यक्रम में Khan Sir का इंटरव्यू ले रहे थे मशहूर उपन्यासकार चेतन भगत, और उसके बाद Khan Sir से जो उन्होंने बातचीत की उसका भाग हम आपको बताने के लिए आए हैं, और वो भाग इतना शानदार है कि हमको लगा कि आपको बताना चाहिए। Khan Sir कहते हैं कि एक बार एक घर जाने के लिए नब्बे रुपए चाहिए थे तो मेरे पास चालीस रुपया था, पचास रुपया मेरे पास था ही नहीं कि हम घर जा पाए, हम घर नहीं जा पाए थे। और यही जीवन है। कुछ सालों के बाद हमको एक सौ सात करोड़ रुपए का जॉब ऑफर आता है, लेकिन हम भी अपने बिहारी स्वैग में थे और हमने उस ऑफर को ठुकरा दिया। Khan Sir के बारे में हम सब जानते हैं, खासकर बिहार के लोग तो बहुत अच्छे से जानते हैं। वो मास्टर साहब जिन्होंने दावा किया कि यूपीएससी के ढाई लाख के फीस को हमने साढ़े सात हजार में कर दिया, और वो मास्टर साहब जो भारत के सबसे बड़े शो कपिल शर्मा शो में जाते हैं तो शो सुपर डुपर हिट इसीलिए हो जाता है क्योंकि लोगों को Khan Sir की बातें सुननी थी। वही Khan Sir दिल्ली के एक बड़े चैनल के बड़े से कार्यक्रम में बैठे हुए थे, मशहूर उपन्यासकार चेतन भगत उनका इंटरव्यू ले रहे थे, और Khan Sir से जब चेतन भगत कहते हैं कि बताइए एक वक्त आपके पास घर जाने को पचास रुपए नहीं थे और उसी जीवन में आपको एक वक्त एक सौ सात करोड़ रुपए का ऑफर दिया गया तो कैसा लगा था? Khan Sir ने कहा बहुत मजा आया था, लेकिन हमने उस ऑफर को अपने ही स्वैग में ठुकरा दिया। चेतन भगत पूछते हैं कि क्यों ठुकरा दिया? तब Khan Sir कहते हैं कि जब मेरे कोचिंग सेंटर पर बम मारा गया तो आसपास के सारे कोचिंग सेंटर्स बंद हो गए थे, सारे लोग डर कर भाग गए थे, लेकिन Khan Sir का कोचिंग सेंटर बम मारने के दिन ही अगले बैच से उसी की तरह चल रहा था और पटना के मुसल्लेपुर हाट के सारे लड़के और लड़कियां मेरे कोचिंग सेंटर के बाहर खड़े होकर पहरा दे रहे थे। पुलिस के आने से पहले हजारों बच्चे मेरे कोचिंग सेंटर के बाहर आकर बैठ गए थे। और उसके बाद सोचिए कि एक सौ सात करोड़ में क्या वो बच्चों को खरीदा जा सकता है। ये सब जब Khan Sir बोल रहे थे तो एक भी ऐसा मोमेंट नहीं था कि लोग तालियां नहीं मार रहे थे। दर्शक दीर्घा में बड़े-बड़े लोग जो फॉर्मल कपड़ा, टाई, सूट, बूट लाकर बैठे थे, एक बिहार के लड़के को सुनने के लिए बेताब थे। और चौदह मिनट चौदह सेकंड के उस वीडियो को जब आप देखेंगे तब आपको मालूम पड़ेगा कि एक मास्टर साहब क्या कर सकते हैं। उसके बाद Khan Sir से कहा जाता है कि बिहार के लोग बड़े मतलब चौचक होते हैं। तब Khan Sir कहते हैं कि देखिए हमारे यहाँ जब कोई मजनू होता है और उसका दिल टूटता है तो मजनू नहीं बनता है, वो मांझी बनता है, वो पहाड़ तोड़ देता है। Khan Sir बिना रुके कहते हैं कि हमारे यहाँ युद्ध से पहले बुद्ध को पढ़ाया जाता है। और खान सर कहते हैं इसीलिए हमने उस सबसे एलीट जॉब वाले जो फीस स्ट्रक्चर था उसको ध्वस्त करके रख दिया और हमने एक ऐसा फीस स्ट्रक्चर बनाया कि जब डीएम साहब किसी बड़े से कुर्सी पर बैठकर लोगों को देखेंगे तो लोग भी भले कुर्सी पर नहीं बैठे होंगे लेकिन आंख उठाकर देखेंगे, क्योंकि हमने उनके मेंटल स्टेट को उनके बराबर कर दिया है। खान सर बहुत आसान सा बात कहते हैं। वो कहते हैं कि देखिए, हम जानते हैं कि यूपीएससी के जितने बच्चे हमारे यहाँ यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं वो सारे लोग डीएम नहीं बन पाएंगे, लेकिन हम ये जानते हैं कि अगर सारे बच्चे आकर पढ़ लेंगे तो उनमें सोचने की काबिलियत आ जाएगी, उनके अंदर काम करने की काबिलियत आ जाएगी, वो इस बात को लेकर आश्वस्त हो जाएंगे कि वो भी कुछ कर सकते हैं। और जब जब खान सर ये सब बात बोल रहे थे तब तब जो लोग वहां बैठे हुए थे ताली बजा रहे थे। खान सर ने एकदम ध्यान से तोड़ तोड़ कर समझाया कि पढ़ाई क्यों जरूरी है। उन्होंने बताया कि उनके जैसा शिक्षक 107 करोड़ रुपया में क्यों नहीं बिका। उन्होंने बताया कि वो बच्चों के लिए क्या कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि जब एक तरफ पूरी दुनिया एजुकेशन को धंधा बना चुकी है तो एक तरफ वो भी हैं जो कम पैसा लेकर बच्चों को इसीलिए पढ़ाते हैं क्योंकि एक वक्त ऐसा था जब उनके पास 50 रुपया नहीं था घर जाने के लिए। और सबसे बड़ा जो चेतन भगत का मोमेंट था वो यही था कि जब उन्होंने खान सर से पूछा कि आपने गरीबी को बहुत करीब से देखा है और कितने करीब से देखा है, तब खान सर कहते हैं कि हमने जितने करीब से गरीबी को देखा है उतने करीब से किसी ने अपनी पत्नी को नहीं देखा होगा। और जैसे ही खान सर ये कहते हैं सारे लोग ताली बजाने लगते हैं। और एज अ बिहारी पत्रकार जब हम बैठकर ये वीडियो देखने के बाद ये शूट कर रहे हैं तो हमारा भी छाती चौड़ा हो गया है कि पटना के मुसल्लेपुर हाट के सकरी गलियों से निकला लड़का जब दिल्ली के किसी बड़ी कुर्सी पर बैठकर कहता है कि हम बिहारी हैं और हम मजनू से पहले मांझी बनते हैं, युद्ध से पहले बुद्ध को पढ़ते हैं, तब लगता है कि हाँ, बिहार बदलेगा। जिस ऐतिहासिक प्रमाणों का उदाहरण देकर हम कहते हैं कि हमारा बिहार बहुत अच्छा था, उन्हें इतिहास को भूलकर हम अपने वर्तमान को ठीक कर रहे हैं और अपने भविष्य को संवार रहे हैं। खान सर को सलाम करिए, उन तमाम लड़के और लड़कियों को सलाम करिए जो बिहार के गलियों से निकलकर देश और विश्व भर में हमारे राज्य का नाम रोशन कर रहे हैं और हमें बार-बार भरोसा दिला रहे हैं कि सब बदलेगा और बदलकर एक दिन सब फिर से अच्छा हो जाएगा। धन्यवाद।